नमस्कार, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पर। इतना प्यार दिखाने के लिए और इतना अच्छे कमेंट्स करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हालांकि मेरी बहुत अच्छी नरेशन नहीं है, पर फिर भी आपने पसंद किया। तो मैंने एक पोल रखा था कि नेक्स्ट नॉवल कौन सा पढ़ना चाहिए, तो उसका मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो सुरेंद्र मोहन पाठक के लिए 79 परसेंट वोट आए, डिसेप्शन पॉइंट के लिए 15 परसेंट और अगाथा क्रिस्टी और प्रकाश भारती के लिए तीन परसेंट। तो हो सकता है केवल दो लोगों ने एक एक अगाथा क्रिस्टी और प्रकाश भारती के लिए वोटिंग करा है। और वैसे टोटल थर्टी थ्री वोट्स आए थे। और मुझे इसके अलावा भी बहुत लोगों ने फरमाइश करी है कि मैं सुरेंद्र मोहन पाठक के उपन्यास पढ़ूँ। हालांकि ये बात भी बिल्कुल सही है कि यूट्यूब में बहुत ज़्यादा उनके नॉवेल्स हैं, पूरी बाढ़ सी ही आई हुई है। लेकिन अब क्या किया जाए, मेरा नया चैनल है और इसमें भी सुरेंद्र मोहन पाठक के लिए बहुत फरमाइश आई है। तो मैंने सोचा कि एक नावल उनका पढ़ लेती हूँ जो उनका भी नया रिलीज़ हुआ है पाँच दिन, वो यूट्यूब पर है भी नहीं। और इसके बाद मैं आप सबके एक एक नावल को आपके पसंद के जो भी आए हैं उन सबको वन बाय वन पढ़ूँगी। इसमें सबसे पहले मैं इंद्रजीत जी की पसंद का प्रकाश भारती का नावल पढ़ूँगी इस नावल के बाद। और मैं उनसे बहुत माफ़ी मांगती हूँ <laughs> कि उन्होंने मुझे बहुत पहले से बोला था कि मैं उनकी पसंद का नावल पढ़ूँ, पर मैंने नहीं पढ़ पाई। असल में प्रकाश भारती जी के साथ कुछ है ये कॉपीराइट का चक्कर, क्योंकि वो उनका ना मैंने उन्हें मेल किया था कि मैं उनका पढ़ूँ, उन्होंने मुझे कोई परमिशन नहीं दी। हालांकि मैंने किसी से परमिशन भी नहीं मांगी और यूट्यूब में उनके नॉवेल्स हैं नहीं और उनकी कोई भी बुक किंडल में या कहीं पे फ्री नहीं है, तो वो शायद चाहते नहीं कि उनके नॉवेल्स पढ़े जाएं। पर हाँ, उनका नाम बदल कर और मैं बीच में मेंशन करके उनके नॉवेल्स ज़रूर पढ़ूंगी, क्योंकि इंद्रजीत जी की फरमाइश है और उनकी कहानियाँ भी बहुत अच्छी हैं। और अब मैं साथ में आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने मुझे सुना और मेरी बहुत गलतियों के बावजूद मुझे इतना प्यार दिया, इतनी सराहना करी और इतने पॉजिटिव कमेंट्स किए। जो नेगेटिव कमेंट्स आए वो तो सिर्फ एक आध ही आया, पर सबने इतना प्यार किया। मैं बहुत दिल से शुक्रिया आपका अदा करती हूँ, हालांकि इतने प्यार के लिए मैं काबिल नहीं थी। और ख़ास तौर से इंद्रजीत जी जो हमेशा कमेंट करते हैं, श्रीदेवी, आशीष निगम, गोलखा भाई, शशि, पुष्कर, विजय कुमार और हर्षा पठारे, सौमित्र दीक्षित, माधुरी शुक्ला, पारस ढोंडी, आचार्य मिश्रा, डॉक्टर प्रदीप सिंह ढांडीवाल, सुनील दत्त और एक और था जिनका नाम नहीं था और डिजिट्स लिखा हुआ था, तो इन्हें पढ़ने का तो मुझे लगता नहीं कोई फ़ायदा है। ट्रिपल वन सेवेंटी सिक्स। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
और मुझे याद है आप सबने मुझे कौन कौन सी फरमाइश दी है, मुझे बिल्कुल याद है। विजय कुमार, हर्षा पठारे, रिंकू चौहान और सुनील दत्त की फरमाइश पर मैं सुरेंद्र मोहन पाठक का नावल पढ़ रही हूँ। हो सकता है कुछ लोगों ने और दिया हो और मैं भूल गई हूँ, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ कि नहीं उनका नाम ले पाई। इंद्रजीत जी ने मुझे प्रकाश भारती का और साथ में बहुत सारे और भी बताया, टाइगर, सुनील प्रभाकर, विक्की आनंद और राकेश पाठक के नावल का, तो मैं ज़रूर पढ़ूँगी। इसके अलावा है संतोष जोशी ने शर्लॉक होम्स और अगाथा क्रिस्ती का बोला है, मतलब मुझे याद है इसलिए मैं आपको पढ़ के सुना रही हूँ कि मुझे सब याद है। जेम्स हेनरी चेज़ की फरमाइश करी है पुष्कर ने, और डैन ब्राउन का, डैन ब्राउन का तो मैं खुद भी पढ़ना चाहती हूँ। तो अभी आप सुनिए ये वाला नॉवल और आगे आप सुन रहे हैं सुरेंद्र मोहन पाठक का उपन्यास पाँच दिन। उम्मीद करती हूँ आप इसे पसंद करेंगे। रजनी ने मेरे ऑफिस में कदम रखा। मैंने आंखें भरकर उसे देखा। कितनी खूबसूरत थी कमबख्त। रजनी मेरी सेक्रेटरी थी। मेरी गैर हाजिरी में पूरी दक्षता से मेरा ऑफिस संभाले रहती थी और हाजिरी में बाहर रिसेप्शन पर बैठती थी। भली मानस नेक नियक लड़की थी। चेहरे पर हमेशा ताज़ा खिले गुलाब जैसी ताजगी और कुलीनता की वो चमक दिखाई देती थी जो आजकल की लड़कियों में देखने को नहीं मिलती थी। और भी बहुत खूबियाँ थी उसमें, लेकिन खामियाँ भी कम नहीं थी। मसलन टच सिस्टम से कीबोर्ड हैंडल नहीं कर सकती थी, शॉर्ट हैंड जानती ही नहीं थी, अपने एम्प्लॉयर की गोद में नहीं बैठती थी, पप्पी झप्पी नहीं करती थी, उससे अपने पर आशिक करवाने की कोशिश नहीं करती थी, वगैरह वगैरह भी नहीं करती थी। कमबख्त नहीं समझती थी कि शराफत और वर्जिनिटी दोनों ही शहरी लड़कियों में आउट ऑफ फैशन हो चुकी थी। ऐसे क्या देखते हो? वो बोली। सोचा खुदाई है तो शायद कोई गुड न्यूज़ लाई होगी। कैसी गुड न्यूज़? बाहर क्लाइंट मौजूद है। सपने देखना बंद कीजिए। नहीं है? नहीं है, लगता है क्लाइंट्स इधर का रास्ता भूल गए हैं। ऐसा तो खैर नहीं हो सकता, बरसात के मौसम में भी कई मर्तबा बारिश नहीं होती। क्या कई मर्तबा सूखा पड़ रहा है? वो भी सही, पर तू आई कैसे? नहीं, जवाब देने से पहले इधर आकर बैठ। किधर आके बैठूं? आपकी गोद में? अरे कुर्सी पर। Yes sir. वो मेरे सामने कुर्सी पर ढेर हुई। अब बोल। प्यासा कुएं के पास ना आए तो कभी कभार कुएं को ही प्यासे के पास जाने की जहमत करनी चाहिए। क्या? डेढ़ महीने से खाली बैठे हैं आप। खाली बैठा हूँ क्या मतलब? किसी पेइंग क्लाइंट के कदम इस ऑफिस में तो नहीं पड़े। तो क्या करूँ? क्लाइंट की तलाश में निकलूँ? हाँ, क्या हर्ज है इसमें? बस्ती बस्ती जंगल जंगल भटकता फिरूँ? हाँ। पागल हुई है, ऐसा कहीं होता है? देखिए, सोचिए, विचारिए, शायद होता हो। मैंने अपलक उसकी तरफ देखा। नौ दिन बाद पहली है।
अच्छा, अपनी तनख्वाह की याद दिला रही है। अब है तो ऐसा ही। कहती है है तो ऐसा ही। हमेशा हमेशा तनख्वाह का रोना रोती रहती है। एक बार फूटे मुंह नहीं कह सकती, वीर जी मेरा आपका सब साझा है। वीर जी? हाँ मतलब सुधीर जी। अभी साफ तो कहा आपने वीर जी, बजे होंगे तेरे कान। नहीं कहा? अरे ज़बान फिसल गई थी मेरी। अच्छा अब छोड़िए इस बात को, क्या कहते हैं मेरे हाई फाई आइडिया के बारे में? गोली लगे तेरे हाई फाई आइडिया को। अरे मैं क्या फेरी वाला हूँ जो घर घर गली गली पुकारता फिरूंगा, मुजरिम छुड़वा लो, केस हल करा लो, रेट सस्ता लगा दिया है, एक बार आजमाएंगे बार बार फिर आएंगे। वो धूर्त भाव से हंसी। नामुराद हैसियत बिगाड़ रही है मेरी। अरे खूब पहचान ले, सुधीर हूँ मैं, जिन्स ए उल्फत का फ़कीर हूँ मैं, बस। वो फिर हंसी। कहती है फेरी वाला। मैं कहाँ कहती हूँ, आप खुद कहते हैं। फिर कह भी दिया तो क्या बुरा किया। फेरी वाले का दर्जा फ़कीर से, जो अभी आपने खुद को कहा, तो बेहतर ही होता है। वो तो मैंने शेर पढ़ा था खुद अपनी शान में, और फ़कीर झट पड़ा तेरे कानों में, ये ना पड़ा कि किस शय का फ़कीर हूँ। फ़कीर फ़कीर ही होता है, और जो फ़कीर होता है उसकी चॉइस नहीं होती, और जिनसे उल्फत खैरात में तुम नहीं मिलती। यहाँ तक समझ गए? मेरा सर यूं ही ऊपर नीचे हिला जैसे मुझे खबर ही ना लगी हो। गुड। और ज़िंदगी में अहमियत ज़रूरत ज़रूरत को देनी चाहिए, ना कि ख्वाहिश को, क्योंकि ज़रूरत फ़कीर की भी पूरी हो जाती है और ख्वाहिश बादशाह की भी अधूरी रह जाती है। मैं भौचक्का सा उसका मुंह देखता रहा। सो देयर, वो शान से बोली। ये ये तू बोली? यस सर, पहले फेरी वाला और फिर फ़कीर। आई रिपीट सर, मैं नहीं कहती, आप खुद कहते हैं। फेरी वाला मैं, Sudhir Kohli, the only one. वो होठ दबाकर हंसी। कमबख्त, शक्ल अच्छी नहीं तो बात तो अच्छी किया कर। क्या हुआ है शक्ल को? अभी परसों ही तो हाड़ मांस मज्जा सुसज्जा क्लिनिक होकर आई हूँ। क्या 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 क्या, कहाँ होकर आई है? ब्यूटी पार्लर, चार हज़ार लगे, शक्ल शीशे की तरह चमक उठी, और आप कहते हैं हाँ नहा खर्चा किया। ये काम तो मुफ्त में भी हो सकता था। कैसे? रात को मलाई लगा के सोती, बिल्ली मुंह चाट जाती या बिल्ला मुंह चाट जाता। फिर पहुंच गए ना आप अपनी एक ही एक आने वाली जगह पर। तभी बाहर हाट हुई। हेलो, साथ ही एक खनकती मर्दाना आवाज़ आई, एनीबडी होम?
लगता है प्यासा आ गया, वो दबे स्वर में बोली। आजकल मेरे ऐसे भाग कहाँ, भूला भटका गुमराह किसी बड़े पीडी के ऑफिस में जाना था, यहाँ आ गया। तेरे मुंह में खाक, जा दफा हो, देख जाकर। वो उठ खड़ी हुई। और हो सके तो गुड न्यूज़ लेके आ। उसके लिए जाने की ज़रूरत क्या है, वो तब भी हाजिर है। क्या मेरी मंगनी हो गई है, लड़का बैंक में। मैंने मेज़ पर से एक पेपर वेट उठाया। अपनी कुटिल हंसी दबाती वो वहाँ से हवा हुई। पीछे इंतज़ार को आसान बनाने के लिए मैंने एक सिगरेट सुलगा लिया। हजरात, अर्ज़ है कि अपने कारोबार की मैं कोई पब्लिसिटी तो करता नहीं, ब्रॉडकास्ट तो करता नहीं कि प्राइवेट डिटेक्टिव Sudhir Kohli अपनाइए, क्योंकि यही सर्व से धुला और आखिरी कश तक मज़ा देता है। मेरा कारोबार तो ग्राहक की, क्लाइंट की संतुष्टि को सर्वोपरि मानने से चलता है, और आप जानते ही हैं, एक संतुष्ट ग्राहक दूसरे ग्राहक को भेजता है। अब बात का लुब्बो लुआब ये है कि मेरा कारोबार सिर्फ और सिर्फ माउथ टू माउथ पब्लिसिटी से चलता है। उम्मीद है खाकसार को आप भूले नहीं होंगे। बंदे को Sudhir Kohli कहते हैं, the only one, जो राजधानी में प्राइवेट इन्वेस्टिगेशन के धंधे में खुदा बुरी नज़र से बचाए टॉप गन कहलाता है। और मेरा यूनिवर्सल इन्वेस्टिगेशंस का छोटा सा ऑफिस है। यहाँ बंदा बहुत सेलेक्ट क्लाइंट्स के लिए काम करता है, क्योंकि एक तो हर कोई मेरी फ़ीस नहीं भर सकता और दूसरे अमूमन मुझे वही असाइनमेंट कबूल होता है जिसमें कई चैलेंज हो और जिसकी बाबत क्लाइंट का पुख्ता विश्वास हो कि उसका काम कोई कर सकता था तो वो Sudhir the only one Kohli ही कर सकता था। इसी बीच में अक्सर काफ़ी वक्फे आते थे, जबकि मुझे मनमाफिक केस की आमद के इंतज़ार में खाली बैठना पड़ता था, क्योंकि मैट्रोमोनियल कन्फर्मेशंस, कैरेक्टर वेरिफिकेशन जैसे टुच्चे काम करना मुझे कबूल नहीं होते थे। क्यों कबूल नहीं होते थे? क्योंकि शेर घास नहीं खाता। दूसरे अल्फाजों में हंसा मो, मोती चुगे या भूखो ही रही जाए। बजाते खुद मैं अपना बयान बखान करूं तो झूठ बोलना या अपनी किसी खूबी या खामी को बढ़ा चढ़ाकर कहना तो गैर मुनासिब होगा, इसलिए गैरों की मेरी बाबत पुख्ता हो चुकी राय दाखिल दफ्तर करता हूँ। मुलाहिज़ा फरमाइए। दिल्ली और आसपास चालीस कोस तक का टॉप का हरामी, नियत बद, कैरेक्टर ख़राब पर नाशुक्रा नहीं, मिजाज लड़कपन से आशिकाना, इसलिए खूबसूरती का पुजारी, लाइन मारने में पीएचडी और वगैरह वगैरह। फिर भी अपनी ज़बानी अपने बारे में कुछ कहूँ तो अर्ज़ है, जो देखता हूँ वही बोलने का आदी हूँ। मैं इस शहर का सबसे बड़ा फसादी हूँ।
तभी बीच का दरवाज़ा खुला। रजनी एक सूट बूट धारी व्यक्ति के साथ चौखट पर प्रकट हुई। मिस्टर कपिल अवस्थी। मैंने सिगरेट को ऐश ट्रे के हवाले किया और उठकर खड़ा हुआ। आगंतुक आगे बढ़ा तो रजनी ने उसकी पीठ पीछे दरवाज़ा बंद कर दिया। मैंने मेज़ पर आगे झुककर उससे हाथ मिलाया और कुर्सी पेश की। हम दोनों आमने सामने बैठ चुके तो वो बोला, so you are Sudhir Kohli, the famous PG, the one of the kind in Delhi और आसपास चालीस कोस तक। मैंने जोड़ा, बहरहाल कहने वाले तो ऐसे ही कहते हैं। ठीक कहते हैं, मैं कंफर्म करके आया, बल्कि आया ही इसलिए क्योंकि कंफर्मेशन हुई। जहन नसीब। Mister Kohli, you are well recommended. By whom? उसने एक नाम लिया जो मैंने कभी नहीं सुना था। ओके, I am glad. मेरा नाम कपिल अवस्थी है। जी हाँ, अभी बताया मेरी सेक्रेटरी ने। वो उम्र के पैंतीस से एक साल का जान पड़ता था। क्लीन शेव था, गोरा चिट्टा था, नए नक्श तीखे थे और हेयर स्टाइल से बाकी रख रखाव से लगता था कि देसी फिल्म हीरोज से बहुत मुतासिर था और तारीफ़ करूँ तो फिल्म स्टार जान पड़ता था। एक केस के सिलसिले में मैं यहाँ आया हूँ। वो तो अब अंडरस्टूड है। बाय the way, क्या काम करते हैं, कहाँ रहते हैं? सब जान जाओगे, केस कबूल करोगे तो सब जान जाओगे। वो नौबत आने से पहले मैं आपको एक बात से आगाह कर देना चाहता हूँ। उसकी भवें उठी। I come high, I charge heavily. कोई खास वजह? दशहरी आमू, बढ़िया चीज़ महंगी ही आती है। हम्म, बड़ा बोल है ये। क्यों जनाब, जब मेरे को वन ऑफ द काइंड मानते हैं तो क्यों बड़ा बोल है? संजीदा सूरत बनाकर उसने उस विचार बात पर विचार किया। You will be well paid, फिर बोला। Thank you, I love to be well paid. You are on right track. रुपया बहुत साथ देता है। जी हाँ, बल्कि अब तो पहले से ज़्यादा साथ देता है। उसकी भवें उठी। सारी दिल्ली घूम आइए, रुपए का कुछ मिल जाए तो कहिएगा। हा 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 हा, भाई रुपए से मेरा मतलब रोकड़ा था, मूला था, नकद नारायण था, सो पैसे वाला रुपया नहीं था। सो पैसे वाला रुपया तो भिखारी भी नहीं लेता आजकल। You said it sir. वो एक क्षण ठिठका, जैसे वक्ती मजाहिया माहौल को रुखसत कर रहा हो, और फिर बोला, मुझे बताया गया है कि तुम्हारा कारोबार वन मैन शो है, बस तुम ही तुम हो। वो बेतकल्लुफ़ हो रहा था, लेकिन क्या हर्ज था, आखिर क्लाइंट था, पेइंग कस्टमर था। जी हाँ, है तो ऐसा ही। कैसे कर लेते हो सब? अभी तो कर ही लेता हूँ, आगे की देखेंगे। सालाना स्कोर क्या है? स्कोर? हाँ, एनुअल अर्निंग, सालाना कमाई, रोकड़ा, ये सब।
वो जवाब दो। आह, कोई ख़ास कमाई नहीं, बस ज़रूरतें पूरी हो जाती हैं, शौक़ पूरे हो जाते हैं। फिर भी हम मैं क्या बोलूँ? पाँच एक लाख तो कमा ही लेते होंगे। इससे ज़्यादा तो ऑफिस मेंटेन करने का खर्चा है। खर्चे निकाल कर पूछा, पाँच लाख सालाना तो? मेरी सेक्रेटरी की तनख्वाह छः लाख सालाना है। ओह तो दस। मैं खामोश रहा। हम्म, पंद्रह बीस। आप क्यों जानना चाहते हैं? आदमज़ात की औकात परखने का ये भी एक तरीका होता है। जनाब, मेरी औकात परख चुकने के बाद ही आप यहाँ आए हैं। बतौर पीडी बतौर पीडी औकात परख चुकने के बाद। और औकात मालिक क्यों परखना चाहते हैं? कोई बेटी भी है ब्याहने लायक? क्या? मैंने जवाब नहीं दिया। अरे क्या उम्र समझते हो तुम मेरी? यही साठ पैंसठ। वो हक बकाया। उसने यूँ हैरान शक्ल बनाकर मुझे देखा जैसे मैंने पूछ लिया हो कि क्या वो किसी औरत को हामिला कर सकता था। फिर उसके चेहरे के भाव बदले। वो ठठाकर हंसा। जोक, ये मैंने जोक किया। और मैं जबरन मुस्कुराया। पसंद आए तुम मुझे मिस्टर कोहली। मैं छत्तीस का हूँ। बादशाह सोलोमन हज़ार का था, आप छत्तीस के हैं। मैं तो जनाब फ़िलहाल बस एक दो का ही हूँ। वो फिर हंसा। मेरा स्वर शुष्क हुआ। Enough of ping pong sir, shall we come to the point now? Point? Fees तुमने तुमने उसका जिक्र नहीं करा। मैं तुम्हारी सेक्रेटरी से सेटल करके जाऊंगा, एज़ पर योर सेटिस्फैक्शन। बिना फीस की बाबत जाने। भाई कुछ हिंट मुझे पहले से था, कुछ तुम्हारी सेक्रेटरी ने मेरे आते ही सरकाया। फिर भी आप सालाना स्कोर की बाबत सवाल कर रहे थे। अब छोड़ो वो सब और वो वजह सुनो जो मुझे यहाँ लाई है। I am all ears sir. कोई मेरे को मार डालने की कोशिश कर रहा है। मैं संभल कर बैठा। और ऐसा सोचने की वजह? मिस्टर कोहली, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार ऐसा कुछ हो चुका है जो साबित करता है कि कोई हाथ धोकर मेरी जान के पीछे पड़ा है। कौन? क्या पता कौन, कोई सामने तो आया नहीं। किसी पर कोई शक है तो सही, लेकिन वो ठिठका, हिचकिचाया। नाम ज़बान पर लाते नहीं बनता। अवस्थी साहब, क्लाइंट और पीडी का रिश्ता मरीज़ और डॉक्टर के रिश्ते सरीखा होता है। जैसे मरीज़ को अपने डॉक्टर से कुछ भी नहीं छुपाना चाहिए, वैसे ही क्लाइंट को भी पीडी से कुछ नहीं छुपाना चाहिए। नो? Yes yes. तो फिर जो कहना है खुलकर कहिए।
ओके, मैं शुरू से बयान करता हूँ। शुरुआत के लिए वही बेहतरीन जगह होती है। पहले यही बताता हूँ कहाँ रहता हूँ, क्या काम करता हूँ। The best. मैं दिल्ली की सरहद पार हरियाणा में सूरजकुंड के इलाके में रहता हूँ। वहाँ एक एकड़ ज़मीन के बीच में बनी हवेली जैसी एक बहुत बड़ी इमारत है, जो कभी मेरे जन्नत नशीन ससुरे ने तब वहाँ बनवाई थी, जबकि वो इलाका बिल्कुल बसा हुआ नहीं था। तब हर तरफ कीकर के पेड़ थे और रात को वहाँ सियार फिरते थे। ऐसी जगह मेरे ससुर ने कौड़ियों के मोल एक एकड़ ज़मीन खरीदी थी और उसके बीच में पुराने तब के आर्किटेक्चर के हिसाब से एक दो मंजिला मेंशन खड़ा किया था। बाद में वो इलाका धीरे धीरे बसने लगा तो ससुर की प्रॉपर्टी की कीमत भी बढ़ने लगी थी। तब उसने उस हवेली नुमा इमारत में कुछ तब्दीलियाँ की थी, कुछ नई तामीर की थी, जैसे फ्रंट को मॉडर्नाइज़ किया था, बैकयार्ड में स्विमिंग पूल बनवाया था और फ्रंट यार्ड को एक खूबसूरत लॉन्ग की शक्ल दी थी। कोहली साहब, उस मेंशन की, मोरवाल एस्टेट की, जिसमें कि वो मेंशन खड़ा है, कीमत करोड़ों में है। मोरवाल? हाँ, मानक लाल मोरवाल मेरे ससुर का नाम था। था? हाँ, अब बुज़ुर्गवार इस दुनिया में नहीं है। मेरी शादी के छः महीने बाद ही उनकी हार्ट अटैक से मौत हो गई थी। ओह, तो आप शादीशुदा हैं। कब से? यही कोई डेढ़ साल से। औलाद? अभी नहीं। वजह? कोई नहीं, सिवाय इसके कि आजकल लेट पेरेंटिंग का रिवाज है। शादी के बाद लड़कियां जल्दी माँ नहीं बनना चाहती। ओह, तो इसलिए एहतियात बरतती हैं। हाँ, कभी किसी का हाथ भी पकड़ती हैं तो दस्ताने पहनकर। मिस्टर कोहली, I mean आपका पति का, जीवन साथी का। तंज कसने की कोई ज़रूरत नहीं। ऐसा किया तो नहीं था मैंने, लेकिन खैर। तो लेट पेरेंटिंग के बारे में आपके क्या ख्यालात हैं? मेरे ख्यालात चैताली के ख्यालात से जुदा नहीं हैं, क्योंकि मेड फॉर ईच अदर है ना। हाँ, बस यही समझ लीजिए। चैताली आपकी बीवी का नाम है? हम्म। शादी के बाद से ही आप बीवी के साथ सूरजकुंड मोरवाल स्टेट में ही रहते हैं? हाँ। बस आप और बीवी? नहीं, ससुर की तरह ही मरहूम एक चाचा का परिवार रहता है। परिवार में दो लड़के हैं, एक शादीशुदा है लेकिन अभी बेऔलाद है, दूसरा गैर शादीशुदा है। बाकी इन हाउस वर्किंग स्टाफ है, जिसमें एक एस्टेट मैनेजर और एक कुक प्रमुख है। ससुर की कोई और औलाद? कोई नहीं। मेरी बीवी चैताली उसकी इकलौती औलाद थी। हम्म, तो लिहाजा आपके ससुर की करोड़ों की प्रॉपर्टी की वो इकलौती वारिस थी। नेचुरली। ससुर के छोटे भाई का कोई दावा दखल नहीं? उसके दो लड़कों का कोई दावा दखल हो इसमें? मेरी जानकारी में ऐसा कुछ नहीं है।
चाचा क्या करता था? हौज खास विलेज में रेडीमेड गारमेंट्स का शोरूम चलाता था। अब वो शोरूम उसके दोनों लड़के, बड़ा सुमित और छोटा विनीत, चलाते हैं। आई सी। और ससुर का क्या कारोबार था? उनका कोई कारोबार नहीं था, लेकिन अपनी इन्वेस्टमेंट से मोटी आमदनी थी। इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट्स यानी बड़ी कंपनियों के गिल्ट एज्ड ना हिलने वाले शेयर थे जिनका डिविडेंड आता था। <clears throat> भरपूर हम्म, भरपूर ही था, तभी तो इतना बड़ा मेंशन खड़ा कर लिया था और हाई क्वालिटी लाइफ का आनंद भोगता था। आप क्या करते हैं? मैं मैं आजकल कुछ नहीं करता। जब करते थे तो क्या करते थे? एड फिल्म्स करता था, टीवी सीरियल्स में रोल करता था। अब नहीं करते? नहीं। कोई ख़ास वजह? बस मन हट गया। नौजवान यूँ मन कोई दूसरा कारोबार पकड़ लेने के बाद हटाते हैं? आपने ऐसा नहीं किया? भाई हमेशा के लिए नहीं हट गया, मन वक्ती तौर पर हट गया। तो ऐसा कहिए ना, गोया आइंदा फिर वही लाइन पकड़ने का इरादा जिसका आपका तजुर्बा है एक्टिंग का? हाँ। और वक्ती तौर पर मन हटने के पीछे क्या शादी वजह थी? हम्म, थी तो सही। एक्टर लोग के पास जब कोई काम नहीं होता तो वो कभी नहीं कहते कि बेरोज़गार हूँ, स्टाइलिश जवाब देते हैं, I am between assignments. आप ऐसा नहीं कहते, आप मन हट गया कहते हैं। वो खामोश रहा। अपने द्वारा अभिनीत किसी सीरियल का नाम बताइए। उसने तीन नाम बताए जो मैंने अपने सामने पड़े स्क्रैच पैड पर दर्ज कर लिए। और एड फिल्म्स? वो पहले की बात है, अब याद नहीं और अब कोई इंटरेस्ट भी नहीं। फिर भी एक किचन मसालों का ऐड था, ब्रांड नेम याद नहीं। किसी कपड़े मिल की शूटिंग का ऐड था और वाटर फिल्टर का ऐड था, और उसका भी ब्रांड नेम याद नहीं। हाँ, तुम्हें कैसे मालूम? आपने एक साहिब जायदाद शख्स की इकलौती औलाद से शादी की, इस लिहाज से आपका समाजी रुतबा कदरन कमज़ोर नहीं था। ससुरे को बतौर दामाद कबूल थे आप? आ, मैंने लव मैरिज की थी। हाई सी, लिहाजा हादसे के शिकार थे। क्या बोला? नौजवान में नौजवानी में प्यार में पड़ना और सीढ़ियों से गिरना एक ही बात होती है, दोनों एक्सीडेंट्स हैं। Mister Kohli, I don't understand. What is it that you don't understand? क्या नहीं समझते? मिस्टर कोहली को या मिस्टर कोहली की कही बात को? Mister Kohli, lay off this line of questioning. वो एक क्षण ठिठका और फिर उसने जोड़ा, प्लीज़। यस सर। तो आपने लव मैरिज की? हाँ, पहले ही बोला। लिहाजा आप बाप की नहीं बेटी की पसंद थे। मैंने बाप से शादी नहीं करनी थी। आप खफा हो रहे हैं। मेरे लिए तब एक ही बात अहम थी कि चैताली मेरे से प्यार करती थी और प्यार अंधा होता है। ना सिर्फ अंधा होता है, प्यार करने वालों को अंधा कर देता है।
क्या मतलब है भाई तुम्हारा? रईस की बेटी आप पर आशिक हुई थी या आपने उसे अपने पर आशिक करवाया था? What the hell? शिद्दत से, मेहनत से, प्लान करके? मिस्टर कोहली, क्योंकि इकलौती बेटी की रज़ा से राज़ी होना पिता का फ़र्ज़ था। बेटी जो बड़ी ही अहम तरीन कदम उठा चुकी थी, जिस पर कि उसकी आइंदा ज़िंदगी का दारोमदार था, उसको कबूल कर लेना उसकी मजबूरी थी। नो? वो उठ खड़ा हुआ। अरे बैठिए जनाब, मैं उठकर मेज़ पर दोहरा होकर उसकी बाँह पकड़कर उसे वापस कुर्सी पर बिठाया और ख़ुद भी बैठा। Consider it done. Your word is my command. Customer is the king after all. Customer, consumer, client, all rolled into one. उसने सहमति से बहुत मुश्किल से सर हिलाया और कुछ क्षण खामोशी रही। इत्तफाक से मैंने ही ये खामोशी भंग की। आज यहाँ ठंडा गर्म का कोई इंतज़ाम नहीं है, किंतु किसी नज़दीकी रेस्टोरेंट से आप जो चाहें मैं ऑर्डर कर सकता हूँ। ज़रूरत नहीं। स्मोक करते हैं? हाँ। तो मैं आपको सिगरेट पेश करता हूँ। मैंने अपना पैकेट निकाला और उसे सिगरेट ऑफ़र किया। उस और एक सिगरेट मैंने लिया और लाइटर से दोनों सिगरेट सुलगाए। सो एज आई अंडरस्टैंड, मैं कश लगाकर धुआं उगलता बोला, शादी के बाद से ही आपका मुकाम मोरवाल एस्टेट है, ओके? यस, उसने बड़े ही अनमने ढंग से उत्तर दिया। डेढ़ साल से। हाँ। ससुर को कभी ऐतराज़ नहीं हुआ? किस बात का? समझिए, बाज़ लोगों को, बल्कि सभी लोगों को दामाद के घर जमाई बनते रहने पर ऐतराज़ होता है। घर जमाई? जनाब, जब से शादी हुई है तब से डेढ़ साल से बकौल खुद ससुर के घर डेरा डालने हैं आप, तो घर जमाई ही तो कहलाएंगे। ये चैताली की मर्जी थी, बल्कि ज़िद थी कि मैं वहीं रहूं, और फिर ससुर का कोई ऐतराज़ क्या मायने रखता था। ये ज़िद ना होती तो शादी के बाद बाप के घर से बेटी विदा हुई होती। उसने आपके साथ जाकर अपना घर संसार बसाया होता तो मैनेज कर लेते। क्या जी, घर के कर्ता का, गुड प्रोवाइडर का रोल अदा कर पाते? जिस ऐशो आराम की आदत स्वाभाविक तौर पर एक रईस बाप की बेटी को, वो भी इकलौती औलाद को होती है, वो आप एक कैजुअल एड फिल्म मॉडल, एक टीवी सीरियल बिट प्लेयर उसे मुहैया करा पाता? कौन बोला मेरे को casual model, serials bit player? वो भड़कने को हुआ। गोल गोल अंदाज से खुद आप बोले, आप ना बोले तो समझिए मैं बोला। तुम्हें क्या मालूम है कि I am a detective, remember. उसने तनिक बेचैनी से पहलू बदला।
आपकी ट्रेड में कोई बेहतर पिवोटल हैसियत होती हो तो मैं आपके नाम से वाकिफ़ होता। कोई ज़रूरत नहीं। तो आपकी माली हैसियत की काबिल रश्क होती। टीवी सीरियल्स के पिवोटल स्टार्स के आजकल तो लाखों में पर डे फीस होती है। उनका घर जमाई बन के रहना ज़रूरी नहीं होता। मैंने बोला ना, चैताली ऐसा चाहती थी। और तुम मेरी हैसियत से वाकिफ़ नहीं हो और हो भी नहीं सकते, क्योंकि आज से पहले तुमने कभी मेरी सूरत नहीं देखी। मेरी हैसियत से तुम्हारा कोई लेना देना भी नहीं। मैं यहाँ आया हूँ ना, तुम्हारी मुंह मांगी फ़ीस भरने की हामी मैंने भरी है ना, इतना क्या काफ़ी नहीं तुम्हारे लिए? बिल्कुल काफ़ी है मेरे लिए। तो nothing, please calm down sir, अब उस बाबत और सवाल नहीं होगा, ओके। जवाब में उसने सिगरेट का कश लगाकर यूं मुंह बनाया जैसे कोई बदमज़ा चीज़ होठों में आ लगी हो। उसने सिगरेट को ऐशट्रे में झोंक दिया, जबकि अभी तीन चौथाई बाकी थी। जाहिर था कि घर जमाई कहे जाने से वो भड़कता था, जबकि हकीकतन वो वही था। अपनी कोई दूसरी हैसियत बना पाता, फिर जाहिर था कि उसे मुमकिन नहीं जान पड़ता था। मुमकिन होता भी कैसे? अपने आप को जिस कारोबार में वो बताता था उसमें भी तो वो अब नहीं था। अपनी मौजूदा रिहाइश का जो नक्शा उसने खींचा था उसके तहत मेरे जहन में एक ही चेहरा आता था जो उसकी जान लेने की कोशिश कर सकता था, उसकी बीवी। लव मैरिज जोशो जुनून का सौदा होता था, जिसमें किसी का जल्दी आजिज़ आ जाना कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन कत्ल दूर की कौड़ी थी। अभी क्या पता लगता था, अभी तो केस मेरे हाथ में भी नहीं आया था। तो मैं फिर उसे मूल विषय पर लाता बोला, आपको लगता है कि कोई आपको मार डालने की कोशिश कर रहा है? हाँ। अब उसका लहजा बहुत अनमना था। और आप कहते हैं कि ऐसी दहशतनाक कोशिश तीन बार हो चुकी है? यस। इससे आगे बोलिए। सुनो, पीछे हफ्ते में तीन ऐसे वाक़यात मेरे साथ गुजरे हैं जो मुझे अपने कत्ल की कोशिश जान पड़ते हैं। कहाँ हुई ऐसी कोशिशें? एक ही जगह हुई, मोड़वाला एस्टेट में। यानी हरकत करने वाला कातिल कहने से मैं जानबूझकर परहेज कर रहा हूँ। कोई घर का आदमी है, कोई एस्टेट का बाशिंदा? और कौन? बाहर से आए किसी शख्स का तो ये कोई काम हो नहीं सकता। ऐसा कोई वाकिफ़ तो एस्टेट में मुकाम पाया नहीं था, और कोई ना वाकिफ़ बिना सबकी जानकारी में आए एस्टेट में मुकाम पा नहीं सकता। घर का आदमी यानी आपके मरहूम ससुर के दो भतीजे, बड़े की बीवी और गुस्ताखी माफ़ आपकी बीवी।
सर्विस स्टाफ का शुमार भी इस मामले में मैं घर के लोगों में ही करता हूँ, ख़ासतौर से एस्टेट मैनेजर का, कुक का, कुक की नौजवान बेटी का जो उसके साथ रहती है और किचन में और डाइनिंग रूम में सर्विस में उसकी मदद करती है। उन लोगों का आपके मरने जीने से क्या मतलब? क्या पता लगता है उनमें से किसी का किसी के मतलब से मतलब हो सकता है? कोई हरकती का मददगार हो सकता है? क्यों नहीं? ठीक, अब उन तीन कोशिशों के बारे में बताइए जो आपको आपकी जान लेने की जान पड़ी। क्या हुआ था? कैसे आपको लगा था कि वो कोई इत्तेफाक नहीं था? आपके कत्ल की कोशिशें थी? पहली सुनो, जो दो हफ्ते पहले वाक़या हुई थी। एक सुबह कोई ग्यारह बजे के करीब कहीं जाने के लिए मैं मेंशन के उस विंग में से निकला जिसमें हम पति पत्नी रहते थे। इमारत से निकलकर मैंने इमारत के साथ साथ बनी राहदारी पर चल रहा था कि एकाएक बिल्ली रास्ता काट गई। वहम का मारा मैं फ़ौरन थमक कर खड़ा हो गया और तभी ऊपर से एक भारी गमला ऐन मेरे कदमों के सामने आकर गिरा और टुकड़े टुकड़े होकर बिखर गया। मिस्टर कोहली, अगर बिल्ली के रास्ता काट जाने की वजह से मैं एकाएक ठिठका ना होता तो अंजाम उफ, गमले का हुआ वो मेरी खोपड़ी का होता। ओ, ऊपर क्या था? ऊपर ईश्वर था, उसने मेरी रक्षा की। मेरा मतलब है जहाँ से गमला गिरा था वो क्या जगह थी? अच्छा, वो वो पहली मंजिल की एक बालकनी थी जिसके पुराने ज़माने की पत्थर की चौड़ी मुंडेर पर सजावट के तौर पर फूलों के गमले रखे होते थे। उन्हीं में से एक गमला नीचे गिरा था। हम्म, भारी गमला बताते हैं ना आप, अपने आप कैसे गिर गया? यही तो हैरानी की बात है। पाँच छः किलो वजन का कंक्रीट का गमला था, अपने आप तो नहीं गिर सकता था। हम्म, किसी ने गिराया? हाँ। या फिर ऐसा भी तो हो सकता है कि अनजाने में किसी का धक्का लग गया। किसका? किसी का भी, हवेली के किसी भी बाशिंदे का जो उस घड़ी वहाँ था। बाय the way, balcony के पीछे क्या था? मतलब मेरा मतलब है कि वो किसी रूम की बालकनी थी या ओपन एरिया था? ओपन एरिया था, कवर्ड ओपन एरिया की, जहाँ शायद कभी एक्सटेंशन के तौर पर हाल कमरा बनना था, ना कि ओपन टेरेस की। फिर तो वो जनरल एसेस की जगह हुई जहाँ उस घड़ी कोई भी मालिकान स्टाफ हो सकता था। हाँ, किसी ना किसी का किसी नालायक लापरवाह स्टाफ का अनजाने में धक्का लग गया, क्यों नहीं हो सकता?
ऐसा होता तो वो अपनी करतूत का नतीजा देखने के लिए मुझे बालकनी पर से नीचे झांकता दिखाई देता, बल्कि बगुले की तरह दौड़ता नीचे पहुंचता। तो ऐसा कुछ नहीं हुआ था। नहीं। बहरहाल आप बाल बाल बच गए। फिर आपने क्या किया? मैं मैं शौक से उभरा तो दौड़ कर ऊपर पहुंचा। ऊपर बालकनी या उसके पीछे कोई भी नहीं था। तभी परे टेरेस पर मुझे मेड अलगनी पर गीले तौलिए डालती मिली। मैंने उससे पूछा, अभी थोड़ी देर पहले कौन वहाँ आया था? और जवाब मिला, उसने तो किसी को नहीं देखा था, उसकी तो उधर पीठ थी। हम्म तो उस ओपन कवर्ड एरिया के आजू बाजू क्या था? एक तरफ कवर्ड सीढ़ियाँ थी और दूसरी तरफ बेडरूम था। आबाद? उसकी भवें उठी। आप इतनी बड़ी इमारत बना बताते हैं, वो भी दो मंजिला, एकड़ के प्लॉट के बीच खड़ी, वहाँ सारे ही कमरे तो ऑक्यूपाइड नहीं होंगे ना? हो दैट, हाँ आबाद, वो मेरी बीवी का बेडरूम है। सिर्फ सिर्फ आपकी बीवी का? कंफ्यूज ना होइए, मतलब वो नहीं है जो तुम समझ रहे हो। वो चैताली का हमारी शादी से पहले का बेडरूम है, जिसे शादी के बाद से वो स्टडी के तौर पर और टेम्परेरी रेस्ट रूम के तौर पर इस्तेमाल करने लगी है। हमारा जॉइंट बेडरूम अलग है। फर्स्ट फ्लोर पर ही? नहीं, वो ग्राउंड फ्लोर पर है। ओ, तो बहरहाल ऊपर आपको ऐसा कोई शख्स नहीं मिला जिसने इरादतन वो गमला गिराया होता? हाँ, मेड थी ऊपर। Mister Kohli, don't talk nonsense. वाक्य के हर पहलू पर विचार करना मेरा फ़र्ज़ है, आदत है मेरी। वो कमसिन है और इतनी नाजुक है कि गमले को धक्का देना तो दूर, वो उसे हिलाया भी नहीं जाने वाला था। ओके, आप कहते हैं कि दूसरे वाक्य की बाबत बोली। वो पहले के एक हफ्ते बाद हुआ। क्या हुआ? एस्टेट में नेस्ले कंपनी का एक सेल्समैन आया। इत्तफाक से वो ऐसे वक्त आया जबकि उसे रिसीव करने के लिए घर पर मैं ही था। उसने हाउस वाइफ से मिलने की ख्वाहिश जाहिर की तो हाउस वाइफ की गैर मौजूदगी में हाउस हबी पेश हुआ। पता लगा कि नेस्ले कंपनी अपने ब्रांड मैगी के नए एडिशन फ्यूज़न मैगी का व्यापक लॉन्च कर रही थी, जिसके तहत कुछ खास इलाकों में फ्यूज़न मैगी से सैंपल घर घर फ्री बांटे जा रहे थे और सूरजकुंड के इलाके में ये काम उसके हवाले था। उसने मुझे नई ब्रांड फ्यूज़न का पैकेट दिया और मैंने वो गिफ्ट पैकेट खोलकर मैगी तैयार की। मैंने उसे बॉल में डाला ही था कि बाहर ड्राइंग रूम में लैंडलाइन का फ़ोन बज उठा। मैंने फ़ोन के पास पहुंचा मैं फ़ोन उठाने ही वाला था कि बजना बंद हो गया। मैंने कुछ देर फ़ोन के लिए बजने का इंतज़ार किया। ना बजा तो किचन में वापस आकर लौटा, जहाँ मैंने बिल्ली को मैगी के बाउल में मुंह मारते देखा। बिल्ली? हाँ, पड़ोस की, पड़ोसियों की पालतू। एस्टेट में भीतर मेंशन में कहीं भी अक्सर विचरती पाई जाती है। बड़ी प्यारी झक सफ़ेद बिल्ली थी, इसलिए हमारे यहाँ उसकी मौजूदगी पर हमारी तरफ से कोई एतराज़ नहीं होता। हाँ तो फिर? तो मुझे आता देखकर बिल्ली मैगी के बाउल पर से हटी और नीचे कूदकर बाहर जाने लगी और मैगी के साथ अपनी बेजा हरकत के साथ उसने उधर से ही निकल जाना था। लेकिन वो तो काउंटर से नीचे कूदने के बाद किचन के फर्श से हिली ही नहीं, बल्कि वहीं पड़ी तड़पने लगी। अरे हाँ, मैं खुद हैरान हुआ, फिर घबरा गया। मैंने उसे पानी पिलाया और कोशिश करी उसे मैंने उसे हिलाने की, और मेरे लिए बिल्ली के मालिकान पड़ोसियों को खबर करना ज़रूरी था। मेरा मोबाइल इत्तेफाक से तब मेरे साथ नहीं था, इसलिए लैंडलाइन इस्तेमाल करने की नीयत से मैं ड्राइंग रूम की ओर लपका। पड़ोसियों को कॉल किया पर नहीं लगी, फिर ट्राई किया तो बिज़ी टोन आया, और जब तीसरी कोशिश में वो लोग खुद ही सुनकर दौड़ते हुए आए। मालूम हुआ मेरे पीछे मेड किचन में आई थी और उसने बेहाल बिल्ली को देखा था तो वो दौड़ कर अबरौल को बुला लाई थी। मेड बिल्ली को पहचानती थी, सारा आस पड़ोस पहचानता था। फिर अपनी बिल्ली की हालत देखकर उन मियाँ बीबी के छक्के छूट गए। उसे वो वैट के पास पहुंचाया और वहाँ पता चला कि इसकी जान बच गई है। हुआ क्या था उसे? जो हुआ था वो बाद में मिस्टर अबलौर ने ही बताया। क्या? जहर, जहर हुआ था। ओ नो! मिस्टर अबरौल का ख्याल था कि बाहर पता नहीं कहाँ कहाँ भटकती बिल्ली ने कोई जहरीली चीज़ खा ली, पर पड़ोसियों का ख्याल था कि जो उनकी बिल्ली थी, हकीकत तो पड़ोसियों का ख्याल था कि उनकी बिल्ली ने कोई जहरीली चीज़ खा ली और भटकती हुई वो हमारे घर आ गई, लेकिन ये उनका ख्याल था। असल में हकीकत तो मुझे मालूम थी, यानी मैगी में जहर था यकीनन, और वो जहर मेरे लिए था। ड्राइंग रूम में फ़ोन ना बजा होता, पीछे बिल्ली मैगी के बाउल में मुंह ना मार बैठी होती तो सोचो मेरा क्या अंजाम होता। बिल्ली की खबर तो मेड ने पड़ोसियों को कर दी, मेरी खबर कौन किसको करता। हम्म, ठीक ठीक, मैं तो किचन में ही पड़ा मर गया होता। बिल्ली ने अभी मैगी के बाउल में सिर्फ मुंह ही मारा था तो मैं ऊपर से आ गया था और उसने दौड़ जाने की कोशिश की थी। मैंने तो ताज़ा तैयार हुई कंपनी की नई मैगी का स्वाद लेकर खाना था, और तब खाना था जब मेरे आसपास भी किसी का नहीं होना था। सोचिए मेरा क्या अंजाम होता।
मैगी का क्या किया आपने? कहीं बाहर फेंकने का इरादा था, लेकिन फिर कोई जानवर मुंह मारता, इसलिए बाथरूम में जाकर टॉयलेट के कमोड में फेंकी और फ्लश किया। तो पैकेट जब आपको मिला था तो सील्ड नहीं था? सील्ड ही लगता था, आ, लेकिन खुद भी नहीं मुआयना तो मैंने उसका नहीं किया था। ऐसे मुआयना करने की कोई वजह भी नहीं थी। हम्म, तो किसी ने आ, पै, आ, अच्छा हम्म, तो यानी कि किसी ने पैकेट को खोल भीतर जहर मिलाया और पैकेट को जैसे का तैसा वापस सील कर दिया। अब कैसे भी किया लेकिन किया। हम्म, जहर नूडल्स में या मसाले की पुड़िया में जो नूडल्स के साथ पैकेट में बंद होता है। सेल्समैन कहता था कि वो नया, पहले से कई दर्जा बेहतर मसाला था और उसकी खास तारीफ़ करके गया था, यानी ताकि मैगी बनाते वक्त आप उस खास मसाले का इस्तेमाल ज़रूर करें। हाँ, बाज़ लोग उस मसाले को नहीं भी इस्तेमाल करते या बहुत कम इस्तेमाल करते हैं। आई सी। लेकिन मैगी में जहर था तो वो पब्लिसिटी कैंपेन के तहत कंपनी के अधिकृत सेल्समैन की डिलीवर्ड तो नहीं हो सकती थी, या फिर सेल्समैन को किसी इंसेंटिव, किसी लालच के तहत तैयार किया गया था कि? Mister Kohli, there was no salesman. जी, कोई कंपनी सेल्समैन नहीं था, कोई स्पेशल मैगी नहीं थी। बाद में मैंने मालूम किया था, मैगी घर घर नहीं बांटी गई थी। मोरवाल एस्टेट के अलावा वो कथित सेल्समैन कहीं नहीं गया था। उसका निशाना सिर्फ और सिर्फ मैं था। बाकी सब कुछ मुझे आश्वस्त करने के लिए कहानी थी। लेकिन ये कहानी कोई अजनबी अनजान शख्स कैसे कर कर सकता था? कैसे कोई हाउस होल्ड की मुकम्मल जानकारी हुए बिना इस काम को अंजाम दे सकता था? उस फर्जी सेल्समैन को हाउस होल्ड की पोस्ट लंच झपकी की रूटीन की खबर थी। ये ये तक खबर थी कि आपकी बीवी ने उस घड़ी घर नहीं होना था। कोई बाकी बातों की बाबत तो जैसे तैसे दरियाफ्त कर सकता था, बीवी के मूड मिजाज का उसे कैसे पता चलता? जब जानकारी फॉरवर्ड करने वाली ही। वो तत्काल खामोश हुआ। मैंने अपलक उसकी तरफ देखा। वो परे देखने लगा और कुर्सी पर पहलू बदलने लगा। आपको, यानी आपको अपनी बीवी पर शक है? अरे ये ये मैंने कब कहा? हम्म, कहने वाले थे आप, लेकिन बीच में आपने अपना इरादा बदल लिया। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। जानकारी फॉरवर्ड करने वाली कहा आपने, स्त्रीलिंग में कहा। तो क्या हुआ, स्त्रीलिंग एस्टेट में और भी हैं?
आपने पहले भी कहा था कि आपको किसी पर शक था, लेकिन नाम ज़बान पर लाते नहीं बनता था। नाम अब लाइए ज़बान पर। जवाब देने की जगह वो फिर परे देखने लगा। मिस्टर अवस्थी, क्लाइंट को अपने पीढ़ी से कुछ छुपाना? I know I know, now don't rub it in. Okay, जब आप कहते हैं, मानते हैं कि अंदरूनी मदद के बिना ये जहर वाला वाक़या होना मुमकिन नहीं था, तो बीते वक्फे में आपने इस बारे में खुद कोई खुफिया तफ्तीश, कोई खुफिया पूछताछ नहीं की? कोशिश की थी, लेकिन ना तजुर्बेकारी की वजह से कुछ बन नहीं पाया था। तभी तो मुझे प्राइवेट डिटेक्टिव एंगेज करने का ख्याल आया था। हम्म, ख्याल आने में और उस पर अमल करने में आपने एक हफ़्ता क्यों लगाया? क्या बोला? जहर वाला वाक़या जिसमें बिल्ली मरने से बाल बाल बची और आप शायद इतने खुश खुशकिस्मत ना साबित होते, एक हफ़्ता पहले हुआ। आपने उस बाबत खुफिया तफ्तीश करने की कोशिश की तो आपको लगा कि ना तजुर्बेकारी की वजह से ये आपके बस का काम नहीं। ऐसा लगने में एक हफ़्ता लग गया। न, नहीं, एक आध बार ही कोशिश की होगी तो पता लग गया होगा कि काम आपके बस का नहीं है। हाँ, एक आध कोशिश एक आध दिन में हो जाती है। क्या कहना चाहते हैं? पीढ़ी अंगेज़ करने का ख्याल आ चुकने के बाद यहाँ पहुँचने में हफ्ता क्यों लगा दिया? मैं पीढ़ी के धंधे से वाकिफ़ नहीं, वो नाराज़गी से बोला। मैंने महज सुना था कि अब इंडिया में भी पीडी होते हैं। फिर पूछताछ करने में मोस्ट कॉम्पिटेंट पीडी के बारे में जानकारी निकालने में टाइम तो लगता ही है ना। एक हफ्ता। भाई और भी काम होते हैं, <laughs> जबकि आपने खुद बोला आजकल आप कुछ करते तो नहीं। प्रोफेशनली आजकल कुछ नहीं करता, रिस्क कमाने के लिए आजकल रिपीट आजकल कुछ नहीं करता, पर आदमज़ाद को और भी तो कई काम होते हैं दीन दुनिया के। ओके, इसलिए यहाँ एक हफ़्ता लेट तशरीफ़ लाए, यही समझ लीजिए। और तीसरी कोशिश का इंतज़ार कर रहे थे। What the hell, पिछले हफ्ते हुई ना? अरे मुझे सपना आना था एक और कोशिश का। नहीं, लेकिन दो नाकाम कोशिशों के बाद अंदेशा तो होता है ना कि वैसी कोशिश कहीं फिर ना हो जाए। हाँ हाँ, अंदेशा तो होता ही है। और कोशिश हुई भी, तीसरी कोशिश खुशकिस्मती से वो भी नाकाम। नाकाम इसलिए क्योंकि आप मेरे सामने बैठे हैं। हाँ। तीसरी कोशिश कब हुई? तीन दिन पहले शुक्रवार को। इस बार क्या हुआ था? मोरवाल एस्टेट के आवासीय भवन की मेंशन की ऊपर की मंजिल की छत पर एक कतार में तीन पानी की टंकियां हैं, जिनको ताला कोई नहीं लगाता, लेकिन ताले जैसा इंतज़ाम उसमें फिर भी होता है। ताला लगने में ये भी प्रॉब्लम है कि कभी प्लम्बर ने अपनी प्लम्बिंग के किसी काम के लिए टंकी खोलनी हो और वक्त पर चाबी ना मिले तो बहुत बखेड़ा होता है। लेकिन टंकी का ढक्कन बंद रखना इसलिए ज़रूरी होता है कि कई कभी झुंड के झुंड बंदर आकर उस पर उधम मचाते हैं।
तो हमने क्या किया, टंकी के कुंडे में लोहे की सलाख डालकर मोड़ दी कि यूँ टंकी सिक्योर रहती है। और कोई कोई बंदर ज़्यादा ही दिमागी होता है, वो मुड़ी हुई छड़ को जैसे तैसे कुंडी में से निकाल लेता है और बाद में ढक्कन खुला पाया जाता है तो कोई ऊपर जाकर टंकी को पहले की तरह बंद करके आता है, क्योंकि अंदेशा होता है कोई बंदर का बच्चा या खुद बंदर पानी में ना गिरे। तो बंदरों की टोली की ऐसी आमद का कोई कैलेंडर, कोई शेड्यूल तो नहीं होता। कई बार रोज़ आ जाते हैं, कई बार हफ्तों नहीं आते, लेकिन हर हाल में टंकी का ढक्कन कभी खुला पाया जाए तो उसे बंद करना ज़रूरी होता है। वो एक क्षण के लिए ठिठका। आगे मैं तनिक उतावले स्वर में बोला, आगे ये कि छत पर की टंकियों तक पहुंचने के लिए वहाँ कोई रेगुलर पक्की सीढ़ियाँ नहीं हैं। एक बाँस की सीढ़ी उस छत को लगी होती है और जो बहुत कम इस्तेमाल में आती है और इस वजह से फर्श पर गिरी रहती है। बाँस की सीढ़ी में कोई ज़्यादा वज़न तो होता नहीं, ज़रूरत के वक्त उठा ली जाती होगी। हाँ बिल्कुल। आगे गुजरे शुक्रवार सुबह ग्यारह बजे के करीब जब ब्रेकफास्ट के बाद मैं डाइनिंग हॉल से वापस अपने बेडरूम में पहुंचा तो मैंने पाया कि टीवी ठीक नहीं चल रहा और और एंटीना ठीक करके मैं जैसे ही वापस आने के लिए मुड़ा तो मैंने देखा कि छत पर टंकी का ढक्कन खुला था। जाहिर था सवेरे बंदरों ने ऐसा किया होगा और मैं छत पर था। सोचा किसी को बुलाने की क्या ज़रूरत है, मैं ही बंद कर देता हूँ। बांस की सीढ़ी ऊपर मुंडेल के साथ पहले से लगी हुई थी, लिहाजा दो मिनट की जहमत थी। मैं सीढ़ी पर पहुंचा और उस पर चढ़ने लगा। मैं टॉप के करीब था और जबकि टॉप से तीसरे डंडे पर मेरा पाँव पड़ा और डंडा एकाएक टूट गया। ओ नो! छत ऊंची थी, चौदह डंडों की सीढ़ी थी और उसके ऑलमोस्ट टॉप से मैं नीचे गिरता तो सोचो मेरा क्या अंजाम होता। फिर कैसे बचे? भगवान ने बचाया, तकदीर ने बचाया। इत्तेफाक से ही छत का वो किनारा जिसके नीचे दीवार के साथ सीढ़ी टिकी थी मेरे काबू में आ गया। सीढ़ी दीवार पर से हटकर नीचे जा गिरी और मैं पंजों के बल मुंडेर से लटका बचाओ बचाओ चिल्लाने लगा। इत्तेफाक से एस्टेट मैनेजर ने मेरी आवाज़ सुनी, ऊपर मुझे प्रोजेक्शन से पकड़े नीचे लटके देखा तो उसके छक्के छूट गए। उसने झपट कर नीचे फर्श पर गिरी पड़ी सीढ़ी उठाई, उसे बदस्तूर दीवार के साथ टिका कर खड़ा किया। तो कब कहीं जाकर मैं सीढ़ी पर पहुंचा और हाफता कांपता नीचे उतरा। ढक्कन? अरे जहन्नुम में जाता ढक्कन, मैं मरता मरता बचा था। उस वक्त अपनी जान की खैर मनाता या साली टंकी के ढक्कन की फिक्र करता। ओ तो ढक्कन किसी और ने बंद कर दिया होगा फिर। हाँ, एस्टेट मैनेजर ने किया। डंडा कैसे टूटा? इत्तेफाक से, एक्सीडेंटली।
उसने इनकार में सर हिलाया। नहीं, इत्तेफाक से एक्सीडेंटली नहीं टूटा। पीडी साहब, डंडा टूटा नहीं, तोड़ा गया। मेरे जहन में यही था, जब आपने उस वाक्य को आपकी जान लेने की तीसरी कोशिश बताया तो डंडा जान लेने वाले की ऑबलाइज्ड करने के लिए खुद टूट गया। नहीं हो सकता था। डंडा खुद नहीं टूट सकता था, खुद नहीं टूटा था। बाकायदा ऐसा इंतज़ाम किया गया था कि जब मैं सीढ़ी चढ़ूँ तो वो डंडा मेरे जिस्म के बाहर से टूट जाए। कैसा इंतज़ाम? उस डंडे के और नीचे की तरफ से आड़ी से आधा काट दिया गया था। ओ, तो यानी कि आपकी जान लेने की तीसरी कोशिश हुई और काबिल रश खुशकिस्मती से वो भी नाकाम रही। हाँ, उसी ने की जिसने पहली दो कोशिशें की। और कौन करता? तीन कोशिशें तीन मुतलफ़िक लोगों ने तो की होती, ऐसा तो हो नहीं सकता। ठीक, फिर इतना भी तो नफ़रत के काबिल कोई नहीं होता कि एक नहीं, दो नहीं, तीन जने उसकी जान के पीछे पड़े हों। या होता है ऐसा? उसने इनकार में सर हिलाया। आप हैं? नहीं भाई, वो तनिक हड़बड़ाया। स्टेट में मेरे को मार डालने की हद तक नापसंद करने वाला कोई नहीं है, सिवाय किसी एक के। हाँ, सिवाय किसी एक के। उसी ने एंटीना का तार लूज़ किया, उसी ने सीढ़ी का टॉप के करीब का डंडा काटा, जाहिर है, और पानी की टंकी का ढक्कन भी खुला छोड़ा। हाँ, वो भी। ढक्कन खुला देखकर उसने बंद करने की मंशा से कोई और सीढ़ी चढ़ता तो हादसा उसके साथ होता, जिससे आप बाल बाल बचे। कोई और कैसे चढ़ता? टीवी हमारे बेडरूम का ख़राब था, मुझे मालूम था हमारे कनेक्शन का एंटीना डिस्क कौन सी थी। वहाँ और भी डिस्क है? तीन और हैं, जुदा जुदा जगह लगी हुई हैं। आई सी। फिर छत पर किसी का कोई काम नहीं होता। मुझे भी एंटीना लाया था, वरना मेरा भी वहाँ कोई काम नहीं था। हम्म, यूँ तो बंदर अगर टंकी का ढक्कन खोल जाते हों तो वो कई दिन खुला रहता। नहीं, बंदर झुंड में आते थे और बहुत उधम मचाते थे। उनकी आमद स्टेट में किसी से छुपी नहीं रहती थी। इसी वजह से मेड को हिदायत थी कि बंदरों के जाने के बाद छत का चक्कर लगाया करें। शुक्र तो ना किया ये काम मेड ने, क्योंकि शुक्र की सुबह को बंदर आए ही नहीं थे। बंदर की हाजिरी लगाने की गरज से किसी ने खुद जानबूझकर वो ढक्कन खोला था और एंटीना का तार भी लूज़ किया था, ताकि उसकी वजह से आप छत पर जाते तो आपको टंकी का खुला ढक्कन भी दिखाई दे जाता और आप उस दो मिनट के काम को करने में गुरेज ना करते। हाँ, गुस्ताखी माफ़ जनाब, ये सिलसिला तो फिर आपकी बीवी की तरफ इशारा करता है। उसकी भवें उठी। टीवी आप मियाँ बीवी के बेडरूम का था जिस पर कि आप पिक्चर डिस्टर्ब आ रही थी, या फिर किसी दूसरे का? आपके टीवी से क्या लेना देना था, ख़ास तौर से जब आप बता रहे हैं कि चार एंटीना है, मेंशन में और भी टीवी कनेक्शंस थे, तो कोई किसी दूसरे के टीवी का मोहताज नहीं था। इस सिनेरियो में तो यही कयास में आता है जो किया आपकी बीवी ने किया। इस लिहाज से तो पिछली दो कोशिशों के मामले में भी जो किया चैताली ने किया। हाँ, क्यों नहीं? No, I can't buy that, उसने दृढ़ता से बोला। ताकीद है कि बीवी की बाबत आप खुद भी ढका छुपा शक जाहिर कर चुके हैं। दो बार ऐसा किया आपने। सिर्फ चैताली की बाबत नहीं, उसके स्वर में दृढ़ता का पुट था। ऐसा कोई हादसा होता है तो शक आसपास मौजूद हर किसी पर होता है। इस वजह से चैताली का ख्याल आया, लेकिन ख़ास चैताली का ही ख्याल नहीं आया। तो फिर इस मीटिंग की शुरुआत में आपने ये क्यों कहा कि आपको किसी पर शक था तो सही, लेकिन आपसे ज़बान पर नाम लाते नहीं बनता था? ऐसा कहना तो किसी पर्टिकुलर पर्सन की तरफ साफ इशारा था। नाम लीजिए उस पर्टिकुलर पर्सन का, शक की बिना पर ही नाम लीजिए। इसरार से कहिए कि वो आपकी बीवी नहीं थी। ये बात याद करके कहिए कि अनजाने में सही, बेध्यानी में ही सही आपके मुंह से निकला था, जब जानकारी फॉरवर्ड करने वाली ही, जो कि साफ आपकी बीवी की तरफ इशारा था। Mister Kohli, you are cross questioning me. I am not here to be cross questioned. I am a victim, not a suspect. मेरे कत्ल की कोशिशें हुई हैं। मैं जानना चाहता हूँ कि वे कोशिशें करने वाला शख्स कौन है। शिनाख्त चाहता हूँ उस शख्स की। अगर वो शख्स मेरी बीवी है तो मालूम करो, कंफर्म करो, निर्विवाद रूप से सिद्ध करके दिखाओ कि मेरे खिलाफ जो हो रहा है वो सब मेरी बीवी कर रही है। अंदाज़ों के लिए तो तुम्हारी मोटी फीस भरने को तैयार होकर मैं यहाँ नहीं आया, या ऐसा ही है? नहीं, बिल्कुल नहीं। Good. And don't forget that I am a paying customer and you should have some respect for a paying customer. Sir, I have all the respect in the world for you. लेकिन सवाल तो पूछने पड़ते हैं ना। कोई सवाल किसी को नागवार गुजरे तो भी पूछना पड़ता है। देखो, उसने नर्म स्वर में कहा, मेरे साथ जो बीती उसके बारे में मेरा क्या नज़रिया है तुम उसको भूल जाओ। मेरी मौजूदा जैसी हालत में जज्बाती होकर भी कोई कुछ कह बैठता है, जोश में होश खोकर भी कोई कुछ कह सकता है, लेकिन वो कहने की बातें होती हैं, ज़रूरी नहीं कि उनकी बुनियाद में पुख्ता कुछ हो। लेकिन तुम a well trained, well experienced private detective अपने वसी तजुर्बों के ज़ेरे साया को करोगे, वो पुख्ता होगा, उनकी बुनियाद पुख्ता होगी, इसलिए करो। क्या जो पज़ल सामने है उसको सुलझाओ, गैर मानू मामूली वाक़यात की जो गुत्थी सामने उसको खोलो, जो राज पोशीदा है उनको उजागर करो। कैसे?
अब ये भी मैं बताऊँ? क्या हर्ज़ है? आपके जहन में कुछ है तो क्या हर्ज़ है? वरना मैं तो जो करना है जैसा करना है करूँगा ही। है तो सही कुछ मेरे जहन में। क्या? लेकिन ठहरिए, पहले मेरी एक जुदा बात का जवाब दीजिए। क्या? पुलिस में जाने का ख्याल क्यों नहीं आया? पुलिस? हाँ, आप तीन मर्डर अटेम्प्ट्स के शिकार हुए। पुलिस को अप्रोच करने का ख्याल आपको आना चाहिए था। पहले अटेम्प्ट के बाद ही पुलिस के पास जाने का अंदेशे अंदेशे के तहत आपको जाना चाहिए था, क्योंकि ऐसी नापाक कोशिश तो फिर हो सकती थी। वो खामोश रहा। हम्म, क्या कहते हैं आप? भाई ख्याल तो मुझे आया था, लेकिन पुलिस के फेर में पड़ने की अक्ल ने गवाही नहीं दी। वहाँ जाता एफआईआर दर्ज करानी पड़ती, किसी की निशानदेही की भी ज़िद होती, फिर पुलिस एस्टेट में पहुँचती और वहाँ की नॉर्मल लाइफ डिस्टर्ब होती। कम से कम पहली बार जो हुआ वो सच में ही हादसा हो सकता था। दूसरी बार की भी क्या गारंटी थी कि बिल्ली मैगी खाकर बदहाल हुई थी। क्या पता उसने बाहर कहीं कोई और जहरीली चीज़ खा ली हो और बाद में उसने मैगी खाई हो और इसलिए उसकी ऐसी तबीयत हुई हो। और पीछे छूटी मैगी को लैब में भेजकर तो टेस्ट कराया नहीं गया था, उसमें जहर था या नहीं नहीं पता। बिल्ली की हालत देखकर आप कूद कर इस नतीजे पर पहुंच गए कि जहर मैगी में था। अब था तो ऐसा ही। जनाब, आपने तो किस्सा ही ख़त्म कर दिया। जो इमारत खुद खड़ी की उसको आपने खुद ही ध्वस्त कर दिया। आप बराए मेहरबानी अपनी जान पर हुई तीसरी कोशिश के बारे में भी अपनी रोशन ख्याल का इजहार कीजिए। कहिए, सीढ़ी का डंडा इरादतन नहीं तोड़ा गया था, उस रोज़ आपके वजन के नीचे इत्तेफाक से टूट गया था। हाँ, हो सकता है ये भी। आप भूल रहे हैं, आपने कहा था डंडे को नीचे से आधा आरी से काटा गया था। अब भाई मुमकिन है जो क्रैक मैंने देखा था वो स्वाभाविक तौर पर मुतवातर इस्तेमाल की वजह से बना हो और मैंने उसे आरी का कट समझ लिया हो। खामखा? उस वक्त की मेरी थॉट ट्रेन ऐसी थी और सामने आ चुके हालात के ज़ेर साया अपनी तब की थॉट ट्रेन पर मेरा कोई ज़ोर नहीं था। I understand, लेकिन आपने ये भी तो कहा था कि मैगी का कथित सेल्समैन सिर्फ आपके घर पहुंचा था, आस पड़ोस में कहीं नहीं गया था। हाँ, मैंने खुद नेबरहुड में इस बात की पड़ताल करी थी, सबसे पूछा था, सबने कहा कि उनके यहाँ कोई सेल्समैन नहीं आया था। आई सी। जनाब, मैगी के बारे में आपने जल्दबाजी की, उसे टॉयलेट में बहा दिया। क्या जल्दबाजी की? किसी और बिल्ली कुत्ते को खिलाकर देखता। अगर वो आपकी जान लेने की कोशिश थी तो आपका ज़ोर उसकी तस्दीक करने पर होना चाहिए था। आपको पता लगवाना चाहिए था कि उसमें जहर था या नहीं, वरना आपका शक कैसे दूर होता। अब मुझे ख्याल आया, उस समय नहीं आया, क्या करता। आपको पुलिस को खबर करनी चाहिए थी।
और पुलिस के आने तक उस मैगी को महफूज रखना चाहिए था। पुलिस आकर उसे एनालिसिस के लिए फॉरेंसिक साइंस लैब भेजने का प्रबंध करती और कंफर्म होता उसमें जहर था या नहीं, था तो कौन सा था, कितना घातक था। अब सॉरी, इतना उस घड़ी इतनी डीप प्रोसीजरल बातें तो मेरे दिमाग में नहीं आई। खैर, बात पुलिस में जाने की हो रही थी, वहाँ पहुँचिए। भाई, अब जैसा कि ज़्यादा मुंह फाड़ बैठने की वजह से जाहिर हो ही गया है, जो कुछ असल में हुआ है उसकी बाबत मैं डबल माइंडेड था, इसलिए पुलिस में जाने के ख्याल को मैं खातिर में नहीं लाया था। तब मेरी अकल में यही आया था कि मुझे खुफिया पड़ताल से मालूम पड़ना चाहिए कि पिछले दो हफ्ते से एस्टेट में क्या हो रहा था और कौन कर रहा था। कुदरत कर रही थी। आप अभी खुद तो फैसला लेकर हटे हैं। मैं मैं कंफ्यूज्ड हूँ। एक बात पर टिकना हो तो किस पर टिकेंगे, कुदरत के करतब पर या कत्ल की कोशिश पर? जी, कत्ल की कोशिश पर। फिर सोच लीजिए, पहली ऑप्शन पर जोर रखेंगे तो मेरी मोटी फीस जो आप भरेंगे उसकी बचत होगी। आ, इस वक्त बचत मुद्दा नहीं होता तो मैं यहाँ आता ही नहीं, मुझे खर्चा कबूल है। हम्म, यानी आपका झुकाव कत्ल की कोशिश वाली ऑप्शन की तरफ ज़्यादा है, कुदरत के करतब की तरफ कम है। अब मुझे कंफ्यूज मत करो, मैं पहले से ही बहुत कंफ्यूज हूँ। ओके, तो इसलिए पीडी योर्स ट्रूली। हाँ, इसलिए पुलिस नामंजूर। हाँ, बीवी से ताल्लुकात नॉर्मल है? क्या मतलब? मतलब कोई बखेड़ा नहीं, झिझक नहीं, कोई मतभेद नहीं, नतीजन तकरार हो फिर गंभीर तकरार का मुद्दा बना हो। अब कभी कभार तो हो ही जाती है, और ये सब अक्सर होने लगा तो नापसंदगी की सर उठाने लगती है। नापसंदगी? नेवर। अभी डेढ़ साल ही तो हुआ हमारी मैरिज को। लव मैरिज को। लव मैरिज में से लव कपूर की तरह उड़ता अक्सर पाया गया है। डेढ़ साल में क्या आनी हो तो डेढ़ महीने में दरार आ जाती है, डेढ़ हफ्ते में दरार आ जाती है। हमारी मैरिज ऐसी नहीं थी, नहीं होगी। लेकिन पूछना इसलिए पड़ा कि आपकी बातों से साफ हिंट मिला कि बीवी के लिए आपके जहन में शक का कीड़ा बुलबुला रहा है। अव्वल तो ऐसा है नहीं, अगर है तो अपनी डिटेक्टिव के चलते तुम इस बात में भी कोई राय कायम करोगे। हाँ मुमकिन है, तब देखेंगे। ओके, अब ये बताइए आपके जहन में क्या है जिसका जिक्र आप करने वाले थे और मैंने टोक दिया था। मैं चाहता हूँ एक हफ़्ता मेरे गेस्ट के तौर पर तुम मोरवाल एस्टेट में रहो। एक हफ़्ता?
और पिछली तीन वारदातों को रिव्यू करो। पहली गमले वाली जो दो हफ्ते पहले हुई, दूसरी मैगी वाली जो एक हफ्ते पहले हुई, तीसरी सीढ़ी वाली जो तीन दिन पहले हुई। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि इन वारदातों का ओरिजिनेटर जो कोई भी हो वो उतावला हो रहा है। दो वारदातों के बीच का वक्फा घटता जाना इस बात का सबूत है कि उतावला हो रहा है, लिहाजा अगली वारदात और भी कम वक्फे में होने की संभावना है। तो आपको यकीन है कि आपके मार डालने की अभी और भी कोशिशें होंगी? हाँ, जो शख्स तीन बार नाकाम रहा वो अब खामोश नहीं बैठ जाएगा। हम्म, तो आप समझते हैं अगली कोशिश और जल्दी होगी। और जल्दी नहीं तो जल्दी तो बराबर होगी। केस हैंडल करने की तुम्हारी एक शर्त ये भी है कि मिनिमम पाँच दिन की फ़ीस चार्ज करोगे, भले ही केस एक दिन में हल हो जाए। यस। तो मैं तुम्हारी पाँच दिन की फ़ीस जमा करा के जाऊंगा। एस्टेट में हफ्ता रुकोगे तो बाकी दो दिन की फ़ीस भी अदा करूँगा। वैसे मुझे यकीन है कि पाँच दिन से भी पहले तुम्हारी एस्टेट में मौजूदगी में वो चौथी कोशिश होगी और तुम पहले ही जान चुकोगे कि पहले हुई तीन कोशिशों के पीछे कौन था। फिर मुझे विश्वास दिलाने में कामयाब हो जाओगे कि सब मेरा वहम था या मेरे कंफ्यूज दिमाग का खलल था। कुछ भी ना हो, हफ्ता।